नमस्कार, एक बार फिर से आपको बहुत बहुत स्वागत है सभी केंद्रीय कर्मचारियों और pension भोगियों के एकमात्र भरोसेमंद YouTube channel Government Employees Welfare के नई और फ्रेश वीडियो में। सभी जवानों और पूर्व सैनिकों के लिए आज की पाँच ज़बरदस्त खबरें सत्रह मई दो हज़ार इक्कीस की। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं तमाम बड़ी खबरों को विस्तार से। इससे पहले वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल पर अगर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आने वाले हर छोटी से लेकर बड़ी इन्फॉर्मेशन आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। पहले और बड़ी खबर यहाँ पे आप देख सकते हैं, central organisation E C H S A G branch की तरफ से ये लेटेस्ट लेटर जारी किया गया है और इस लेटर की कॉपी ऑल रीजनल सेंटर्स को फॉरवर्ड की गई है और ये लेटर 6 मई 2021 को जारी किया गया है। तो इस लेटर के माध्यम से बताया गया कि अब हमारे पूर्व सैनिकों और उनके आश्रितों को R T P C R, R T report negative test होने पर उसका रिम्बर्समेंट किया जाएगा। जी हाँ, जिनका R T P C R R T negative आया था, यानी जिनकी R T P C R report negative आई थी लेकिन वो सीटी स्कैन रिपोर्ट में पॉजिटिव पाए गए थे, अब इनको R T P C R R T test करवाने के जितना भी खर्चा हुआ है उसका भुगतान आपको ई सी एच एस की तरफ से किया जाएगा। वहीं अगली और बड़ी खबर central organisation E C H S A G branch की तरफ से 11 मई 2021 को यह लेटर जारी किया गया है और सभी संबंधित हेडक्वार्टर्स हैं, ऑल एरिया हेडक्वार्टर्स हैं, ऑल रीजनल सेंटर्स को भी इसकी कॉपी फॉरवर्ड की गई है और सब्जेक्ट में आप देख सकते हैं extension of validity of temporary slip till 31 जुलाई 2021। जी हाँ दोस्तों, ई सी एच एस कार्ड की जो टेम्परेरी स्लिप है उसकी वैलिडिटी को एक्सटेंड कर दिया गया है, 31 जुलाई 2021 तक बढ़ा दिया गया है। हाँ दोस्तों, हमारे सभी पूर्व सैनिक जिनके पास में टेम्परेरी स्लिप हैं उनकी जो टेम्परेरी स्लिप की वैलिडिटी है उसको 31 जुलाई 2021 तक बढ़ा दिया गया है। कोविड नाइन्टीन के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए डिपार्टमेंट ने अब टेम्परेरी स्लिप की वैलिडिटी को 31 जुलाई 2021 तक बढ़ा दिया गया है। ये हमारे भूतपूर्व सैनिकों और उनके आश्रितों के लिए काफ़ी अच्छी खबर है। और ऑल पॉलीक्लिनिक और इंपेंडल हॉस्पिटल को ये आदेश दिए गए हैं कि वो टेम्परेरी स्लिप को एक्सेप्ट करें 31 जुलाई 2021 तक। हमारे सभी भूतपूर्व सैनिकों के लिए निकल के सामने आ रही है। जी हाँ, onerankonepension को लेकर सुप्रीम कोर्ट से लेटेस्ट खबर निकल के सामने आ रही है। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि 20 अप्रैल 2021 को हमारा केस जो सुप्रीम कोर्ट में लिस्टेड किया गया था उसको लेकर कोई भी सुनवाई नहीं हुई है। जहां सुप्रीम कोर्ट के पास पर्याप्त समय नहीं होने के कारण 20 अप्रैल 2021 को सुनवाई नहीं हो सकी थी और अभी हमारा case onerankonepension को लेकर सुप्रीम कोर्ट में वापस लिस्टेड कर दिया गया है। अब onerankonepension मामले में 9 जुलाई 2021 को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी। वहीं अगली और बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है दिल्ली हाईकोर्ट की तरफ से। जी हाँ, सेना में इक्वल मिलिट्री सर्विस पे को लेकर जो दिल्ली हाईकोर्ट में केस दर्ज किया गया है उसकी जो अगली नेक्स्ट हियरिंग है वो 18 मई 2021 को होने वाली है।
केस लिस्टेड कर दिया गया है और कोर्ट नंबर 37 में अब इसकी सुनवाई होगी। जी हाँ दोस्तों, सेना में लंबे समय से इक्वल एमएसपी की मांग उठती रही है और उसी को लेकर दिल्ली हाईकोर्ट में ये केस दर्ज किया गया है voice of ex serviceman society की तरफ से, जो दोस्तों हमारे भूतपूर्व सैनिकों का संगठन है। तो अब दिल्ली हाईकोर्ट में इक्वल एमएसपी की मांग को लेकर नेक्स्ट हियरिंग 18 मई 2021 को होगी। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, government of India ministry of defence department of defence की तरफ से 8 मई 2021 को ये लेटेस्ट लेटर जारी किया गया है और इस लेटर की copy director general armed forces medical services New Delhi को भेजी गई है। साथ में इस लेटर की copy CDS secretariat, chief of army staff, chief of naval staff, chief of air staff और सीजीडीए को भी भेजी गई है। जी हाँ, रक्षा मंत्रालय ने ex army medical corps AMC, लघु सेवा आयोग एसएससी मेडिकल ऑफिसर्स की भर्ती के लिए महानिदेशक सशस्त्र बल चिकित्सा सेवा डीजीएफएमएस को आदेश जारी किया है और टूर ऑफ ड्यूटी स्कीम के तहत 400 पूर्व एएमसी और एसएससी मेडिकल ऑफिसर्स जो 2017 से 2021 के बीच रिलीज़ किए गए हैं, उन्हें कॉन्ट्रैक्ट के आधार पर 11 महीनों की अधिकतम अवधि के लिए भर्ती किया जा सकता है। जी हाँ, इसी के संदर्भ में 8 मई 2021 को यह आदेश जारी किया गया है और कहा गया है कि ऑफिसर्स को रिटायरमेंट के समय प्राप्त सैलरी और स्पेशलिस्ट पे से बेसिक pension घटाकर निश्चित मासिक पे सैलरी दी जाएगी। कॉन्ट्रैक्ट की अवधि के लिए यह राशि अपवर्तित रहेगी और किसी अन्य भत्ते का भुगतान नहीं किया जाएगा और भर्ती होने वाले चिकित्सा अधिकारियों को नागरिक मानकों के अनुसार मेडिकल रूप से फिट होना भी अनिवार्य है। इससे पहले भी रक्षा मंत्रालय ने वर्तमान कोविड 19 स्थिति पर काबू पाने के लिए सिविल एडमिनिस्ट्रेशन की सहायता के लिए अतिरिक्त मैन पावर जुटाने के लिए कई कदम भी उठाए हैं। एएफएमएस ने पहले से ही विभिन्न अस्पतालों में स्पेशलिस्ट, सुपर स्पेशलिस्ट और पैरामेडिक्स सहित अतिरिक्त डॉक्टरों को तैनात किया है, जबकि एएफएमएस के शॉर्ट सर्विस कमीशन डॉक्टरों को 31 दिसंबर 2021 तक एक्सटेंशन दिया गया है। इससे 238 और डॉक्टरों की मैन पावर बढ़ेगी। इसके अलावा देश के सभी नागरिकों को ई संजीवनी ओपीडी पर ऑनलाइन फ्री कंसल्टेशन देने के लिए पूर्व आर्मी डॉक्टर्स को भी शामिल किया गया है। आधिकारिक वेबसाइट पर इस सेवा का लाभ उठाया जा सकता है। अतिरिक्त कॉन्टैक्ट स्टाफ भी तीन माह के लिए नाइट ड्यूटी पर नियुक्त किया गया है ताकि वेटरन्स और उनके आश्रितों को इमरजेंसी मदद मिल सके। आधिकारिक website e Sanjeevani O P D dot in पे जाके इसका फ़ायदा आप उठा सकते हैं। तो ये थी एक लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।